पिछले अध्याय में हमने पुनर्जागरण का अर्थ के बारे में अध्ययन किया। जैसा कि हमने बताया कि पुनर्जागरण का दूसरा जो नाम है वो रेनेसा भी इसको कहा जाता है। और पुनर्जागरण का जो अर्थ हमने समझा उसका यह है कि पुनर्जागरण इटली के उन सांस्कृतिक परिवर्तनों से हैं जो 1300 ईस्वी के बाद इटली में विकसित हुए तथा 1600 ईसा पूर्व के यूरोप के अन्य भागों में फैले। यानी कि 1300 ईस्वी से लेकर 1600 ईस्वी के बीच का जो समय काल है, उस समय में कुछ ऐसे सांस्कृतिक परिवर्तन हुए इटली में, जहाँ से यह मानवतावादी आंदोलन का रूप लेते हुए धर्म के क्षेत्र में नवीन दृष्टिकोण, स्थापत्य एवं चित्रकला का नया स्वरूप, व्यक्तिगत सिद्धांतों का विकास, वैज्ञानिक दृष्टिकोण आदि अनेक जो नए जो तत्व हैं वह इसमें जुड़े। इन सबको सामूहिक रूप से जो है पुनर्जागरण का नाम दिया जाता है। मानव के स्वतंत्र प्रिय साहसी विचारों को जो मध्य युग में धर्माधिकारियों द्वारा जकड़े व बंदी बना लिए गए थे, इन सबको यह व्यक्त करता है पुनर्जागरण अथवा रेनेसा। तो प्रश्न यह उठता है कि पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली से ही क्यों हुआ? इसके कारणों में अगर हम जाते हैं तो इसमें वैसे बहुत सारे कारण इसके लिए उत्तरदायी हैं, फिर भी प्रमुख रूप से जो कारण उत्तरदायी हैं पुनर्जागरण का जन्म स्थल इटली से होने के, उसके बारे में हम आज इस व्याख्यान में अध्ययन करेंगे। पुनर्जागरण का जन्म स्थल इटली है, फिर यहाँ से पुनर्जागरण का प्रकाश जर्मनी, इंग्लैंड, फ्रांस आदि यूरोपीय देशों में फैला अथवा विस्तारित हुआ। यूरोपीय कला एवं साहित्य का ऐसे देश में पुनर्जन्म होना स्वाभाविक था जहां प्राचीन महत्वपूर्ण उपलब्धियां महीन किंतु धुंधले रूप में नजर आ रही थी और जहां ज्ञानार्जन की प्राचीन परंपरा पूर्ण रूपेण अवरुद्ध नहीं हुई थी, वहां पर नए नगरों के उदय के लिए प्रतिस्पर्धा थी और ऐसे अनेक लोग विद्यमान थे जो कला और साहित्य को संरक्षण दे रहे थे।
इटली के प्राचीन अवशेषों से पेट्रार्क के समय से ही विद्वानों के आलोचनात्मक दृष्टिकोण को प्रोत्साहन मिला। तो आइए हम सबसे पहले बात करते हैं पुनर्जागरण का जन्म स्थल इटली से होने में पहला जो कारण है वो है उदारवादी समाज। इटली का उदारवादी समाज। पुनर्जागरण की सर्वप्रथम अभिव्यक्ति इटली में होने का यह एक प्रमुख कारण माना जाता है। यूरोप के अन्य देशों की तुलना में वहाँ सामाजिक वर्गों का विकास भी कुछ भिन्न रूप में हुआ। मध्यकाल के आरंभ से प्रायद्वीप के एक बहुत बड़े भाग में नागरिकों तथा योद्धा वर्ग जिसने राजनीतिक, सैनिक तथा सांस्कृतिक नेतृत्व पर एकाधिकार कर रखा था। आगे हम देखते हैं इसी क्रम में उदारवादी समाज के में यहाँ का प्रभावशाली भूस्वामियों को अपदस्थ करके समीप के नगरों में जाने के लिए विवश किया गया। इन नगरों का साहसिक व्यापारियों के संरक्षण में विस्तार हो रहा था। इटली के अमीर वर्ग के महत्वपूर्ण समूहों, पुराने पतनशील परिवारों तथा नवोदित व्यापारिक वर्ग के नगरों में सम्मिलित रूप से एकत्र हो जाने के कारण यूरोप के किसी अन्य देश से पहले एक समन्वित नागरिक समाज की स्थापना हुई। अतः उदारवादी एवं स्वतंत्र विचारों की पृष्ठभूमि में पुनर्जागरण का बीजारोपण मुश्किल नहीं रहा। तो इस प्रकार से यहाँ का उदारवादी समाज होना भी पुनर्जागरण का उदय होने का एक मुख्य कारण है। दूसरा है इटली की समृद्धि। इटली एक समृद्ध देश था। इटली का समृद्धि का कारण था विदेशी व्यापार। अब चूँकि भूमध्य सागरीय देशों में सबसे अनुकूल स्थिति इटली की ही थी, जिससे मध्यकाल के अरब व्यापारियों द्वारा एशियाई देशों से लाया गया सामान अधिकांशतः इटली में ही बिकता था। यहीं से एशियाई वस्तुएँ अन्य यूरोपीय देशों में जाती थी। इसके अलावा प्रथम, इसके अलावा उत्तरी यूरोप में आने वाले व्यापारी भी इटली होकर पश्चिम एशिया जाते थे। इस प्रकार से इटली एक सुप्रसिद्ध व्यापारिक केंद्र के रूप में स्थापित हो चुका था। इस बढ़ते व्यापार एवं समृद्धि ने इटली में पुनर्जागरण की प्रवृत्तियों को अग्रांकित रूप में हम देख सकते हैं, जिनके आधार पर सशक्त आधार प्रदान किया गया इटली की समृद्धि को। जैसे कि व्यापारिक गतिविधियों के कारण इटली के जो शहर है, मिलान, नेपल्स, फ्लोरेंस, वेनिस आदि नगरों की स्थापना हुई। इटली के अन्य नगरों के व्यापारी बाल्कन प्रायद्वीप, पश्चिमी एशिया, बाइजेंटाइन तथा मिस्र की यात्रा करते रहते थे। अरब तथा ईरानी व्यापारी इन देशों में आते जाते रहते थे। कहने का अर्थ है कि विभिन्न देशों के साथ इटली के व्यापारिक नगरों का संपर्क बना हुआ था। संपर्क और विचार विनिमय ने दूसरे के विचारों को ग्रहण करने की क्षमता को विकसित किया। इसके अलावा धर्म युद्धों से लौटने वाले सैनिक भी इटली के नगरों में थोड़े दिन विश्राम करके आगे बढ़ते थे। इन लोगों ने इटली के नागरिकों को मुस्लिम नगरों तथा वहाँ के लोगों की सभ्यता का विवरण दिया। इससे इटली वासियों का दृष्टिकोण व्यापक होता गया। नगरों ने एक अन्य तरह से भी पुनर्जागरण की पृष्ठभूमि बनाई। यह एक स्थापित तथ्य है कि बड़े एवं विकसित नगरों में ही संग्रहालयों, राजनीतिक सार्वजनिक पुस्तकालयों और नाट्यशालाओं जो सांस्कृतिक जीवन के अंग हैं, उनकी स्थापना संभव है। ग्रामीण क्षेत्रों में इस प्रकार की संरचनाओं को रखने की क्षमता नहीं होती। इटली की समृद्धि होने में दूसरा जो मुख्य बिंदु है वो है इटली की समृद्धि से व्यापारिक मध्यम वर्ग का उदय हुआ। वहाँ का व्यापारिक वर्ग इतना प्रभावशाली हो गया कि उसने सामंती एवं पोप की परवाह करना बंद कर दिया। इस वर्ग ने काफ़ी हद तक मध्यकालीन मान्यताओं का उल्लंघन किया। इससे इटली में पुनर्जागरण की भावना को बल मिला।
तीसरा जो मुख्य बिंदु है, वह है व्यापार एवं उद्योगों के कारण भी इटली यूरोप का एक धनी एवं समृद्ध देश बन गया था। यहाँ के व्यापारियों के प्रसाद एवं रहन सहन का दर्जा यूरोप के किसी सम्राट की अपेक्षा अधिक वैभवशाली था। इटली की समृद्धि उस चरम बिंदु पर पहुँच गई थी जहाँ व्यापारी अधिक से अधिक खर्च करके भी उस संपत्ति का उपयोग नहीं कर पा रहे थे। ऐसी स्थिति में इस विचारधारा को पनपने में सहायता नहीं मिली कि उन्हें राजा महाराजाओं की भांति साहित्यकारों एवं कलाकारों को प्रश्रय एवं उत्साह प्रदान कर धन का उपयोग करना चाहिए। व्यापारियों ने साहित्यिक गतिविधियों को किस तरह आगे बढ़ाया, यह एक उदाहरण है, उदाहरण से स्पष्ट हो जाता है कि फ्लोरेंस के एक व्यापारी परिवार कैसिमो मेडिसी और उसके पौत्र फ्लोरेंजो कैसिमो ने अपने धन का उपयोग लगभग दस हज़ार दुर्लभ ग्रंथों को एकत्रित एवं उनका अनुवाद कराने में किया। इटली व्यापारियों के संरक्षण में साहित्यकारों एवं कलाकारों ने स्वतंत्र रूप से खुलकर अपनी रुचि की कृतियाँ बनाने का अवसर मिला। इटली में अनेक ऐसे भगवान इटली में एक उदाहरण के माध्यम से इसको समझाया जा रहा था, जिसमें कि फ्लोरेंस के एक व्यापारी परिवार कैसिमो मेडिसी और उसके पुत्र फ्लोरेंजो कैसिमो ने अपने धन का उपयोग लगभग दस हज़ार दुर्लभ ग्रंथों को एकत्रित करने में एवं उनका अनुवाद करने में किया। इटली व्यापारियों के संरक्षण में साहित्यकारों एवं कलाकारों को स्वतंत्र रूप से खुलकर अपनी रुचि की कृतियाँ बनाने का अवसर मिला। इटली में अकेले फ्लोरेंस नगर ने ही सर्वाधिक कलाकारों और साहित्यकारों को आश्रय प्रदान किया।
फ्लोरेंस को दूसरा जो नाम है वह फूलों का नगर भी कहा जाता है। यहाँ से Dante, Petrarch, Boccaccio, Angelo, Leonardo da Vinci, Ghiberti, Machiavelli आदि इसी नगर की देन है। इस संदर्भ में यह कहना अनुचित न होगा कि पुनर्जागरण काल में उत्पन्न विद्वानों एवं कलाकारों के योगदान का श्रेय उनके अतिरिक्त उस समृद्धि को जाता है जिसे इटली ने विदेशी व्यापार के द्वारा अर्जित किया था। तीसरा जो मुख्य बिंदु है पुनर्जागरण के जन्म स्थल का इटली से होने का, वो यह है कि यह रोमन सभ्यता की जन्मस्थली है। इटली में पुनर्जागरण का एक कारण यह भी था कि यह प्राचीन रोमन सभ्यता का जन्मस्थल रहा था। इटली के नगरों में मौजूद प्राचीन रोमन सभ्यता के बहुत से स्मारक अभी भी लोगों को उसकी याद दिलाते थे। प्राचीन रोम जैसे महत्वपूर्ण एवं अपने देश को गौरवशाली बनाने का विचार उनके इटली के निवासियों के दिल दिमाग पर छाया हुआ था। यह यह सब जानते हैं कि प्राचीन रोमन संस्कृति पुनर्जागरण के लिए प्रेरणा का केंद्र रही। सर्वप्रथम दांते की रचनाओं में इस प्रेरणा के चिन्ह दिखाई देते हैं। तो इस प्रकार से रोम का प्राचीन इतिहास, यहाँ की संस्कृति, कल्चर बहुत गौरवपूर्ण है और यहाँ पर अनेक विद्वानों ने जन्म लिया यहाँ पर, जिनकी वजह से इन, इसकी अलग पहचान रही है शुरू से। चौथा जो मुख्य बिंदु है पुनर्जागरण का जन्म स्थल इटली से होने का, वो है कि वहाँ पर पोप का आवास था। रोम जो कि इटली की राजधानी भी है और वहाँ पर पोप निवास करता था। ईसाई धर्म का जो सर्वोच्च धर्म गुरु है वह रोम में निवास करता था। वह अब भी संपूर्ण पश्चिमी यूरोपीय ईसाई जगत का केंद्र बना हुआ था। कुछ पोप पुनर्जागरण की भावना से अनुप्रमाणित हों। बड़े विद्वानों और कलावंतों को रोम लाए और उनसे यूनानी पांडुलिपियों का लैटिन भाषा में अनुवाद करवाया। उनमें से एक पोप निकोलस पंचम थे। उन्होंने वेटिकन पुस्तकालय की स्थापना की और सेंट पीटर के गिरजे को बनवाया। उसके अधीन लगभग समूचा रोम निर्मित हुआ। रो पोप के इन कार्यों का प्रभाव अन्य स्थानों पर भी पड़ा।
इसके अलावा जो अगला जो कारण है वो है धर्मेतर शिक्षा पर बल दिया गया है यहाँ पर, अर्थात धर्म से इतर। मध्ययुगीन यूरोप में शिक्षा धर्म के विशेष प्रभावित एवं केंद्रित थी, किंतु इटली में व्यापार के विकास के साथ एक नई प्रकार की शिक्षा की आवश्यकता हुई, जिसमें व्यावसायिक ज्ञान, भौगोलिक ज्ञान आदि को समुचित स्थान मिला। परिणाम स्वरूप शिक्षा में धर्म की विशिष्ट स्थिति गौण हुई तथा शिक्षा में ऐसी विचारधाराओं के प्रवेश की पृष्ठभूमि बनी जो अधिक स्वच्छंद थी और जो कि विज्ञान व तर्क का पुट लिए हुई थी। अर्थात पुनर्जागरण का सिद्धांत यही है कि उसी बात को सत्य माना जाए जो कि विज्ञान की कसौटी पर खरी उतरे या तर्क के माध्यम से जिसको साबित किया जा सके। तो इटली में धर्म के अलावा धर्म से इतर शिक्षा पर बल दिया गया और लोगों को सार्वजनिक या स्वतंत्र चिंतन की जो है स्वतंत्रता प्रदान की गई शिक्षा के माध्यम से। अंतिम जो कारण है वो है कुस्तुनतुनिया पतन पर विद्वानों एवं कलाकारों का इटली में आश्रय लेना। चौदह सौ तिरपन ईस्वी में जब तुर्कों ने कुस्तुनतुनिया पर अधिकार कर लिया तो वहाँ से भागकर आने वाले अधिकांश यूनानी विद्वानों, कलाकारों और व्यापारियों ने सर्वप्रथम इटली के नगरों में ही प्रश्रय लिया था तथा कालांतर में अधिकांश वहीं पर बस के रह गए। इटली में इन नवागत विद्वानों की संख्या इतनी अधिक थी कि लगता था यूनान का पतन नहीं हुआ था, अपितु उसका इटली में प्रवर्जन हो गया था। ये वहाँ से भाग कर आने वाले विद्वान अपने साथ प्राचीन यूनानी साहित्य की अनेक अनमोल पांडुलिपियाँ लेते आए थे, जिनमें निहित ज्ञान का उस समय यूरोप को कोई परिचय नहीं था। इनमें से अनेक इटली के स्कूलों एवं विश्वविद्यालयों में शिक्षक नियुक्त किए गए और यही वर्ग चेतना का अग्रगामी बना। तो इस प्रकार से बाहर से जो आने वाले जो विद्वान लोग थे, उन्होंने उनको इटली में प्रश्रय दिया गया और उन्हीं लोगों ने जो है शिक्षा की यहाँ पर अलग जगाई और पुनर्जागरण जैसी विचारधारा का उदय हुआ इटली से। Thank you.